यदि आपके बैंक खाते से बार बार 295 रुपये कट रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। हम इसी टॉपिक पर डिटेल में बात करने वाले हैं। काफ़ी यूजर्स ने कमेंट किया है कि उनके बैंक अकाउंट से बार बार 295 रुपये कट रहे हैं। इसी तरीके से कुछ यूजर ने यह भी लिखा है कि उनके अकाउंट में फिलहाल बैलेंस रखना बंद कर दिया है, तो अकाउंट में लीन होल्ड लग रहा है या अकाउंट में बैलेंस माइनस में जा रहा है। जैसे 10 बार ECS cancel हुआ तो 2950 रुपये तक लीन होल्ड लग जाता है। ऐसा क्यों होता है और इसको रोकने का क्या तरीका है? चार्जेस कटने से कैसे रोके? चलिए जानते हैं। पहले जानते कि आखिर ऐसा क्यों होता है। देखिए, जब भी आप किसी प्राइवेट फाइनेंस कंपनी से लोन लेते हैं या कोई प्रोडक्ट ले रहे हैं, जैसे आपने मोबाइल फ़ोन किस्तों पर खरीदा है या आपने कोई बाइक ली है EMI पर, तो यह फाइनेंस शुरू करते समय फाइनेंस आपसे ECS mandate form या फिर NACH mandate का फॉर्म भरवाता है और वो भरकर आपके बैंक को भेज दिया जाता है। इसका मतलब यह हुआ कि उसके बाद हर महीने किसी खास तारीख को आपके बैंक खाते से उसकी किस्त कटेगी यानी EMI कटेगी। लेकिन यदि उस वक्त खाते में किस्त के लिए पूरा बैलेंस नहीं होता है तो आपके पास 295 रुपये कटने का मैसेज आएगा। यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन कई बार यह भी होता है कि आप वही EMI अपने फाइनेंसर को सीधा नकद जमा करवा देते हैं या दूसरे खाते से भेज देते हैं, उसके बावजूद भी आपके बैंक खाते से 295 रुपये कट जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है कि एक तरफ आप ECS mandate form भर के दे रहे हो और दूसरी तरफ आप वो किस्त यानी EMI अपने बैंक खाते के द्वारा नहीं कटवा रहे हैं, बल्कि आप अलग से जमा करवा रहे हो। तो असली गलती यहीं से शुरू होती है और यहाँ से शुरुआत होती है चार्जेस की। ECS या NACH bounce होने के कारण चार्जेस बार बार कटते रहते हैं। कई बार देखने में आता है कि EMI चुका दी गई है, लोन पूरा हो चुका है, उसके बावजूद बार बार 295 रुपये कट जाते हैं। यहाँ तक कि महीने में 3 बार भी ECS hit हो जाता है, यानी लगभग 900 रुपये कट जाते हैं। इससे काफ़ी ग्राहक परेशान है, इसीलिए इसके समाधान की बात करते हैं। तो हमें करना ये है कि जब भी आपकी EMI पूरी हो रही है, लोन पूरा हो रहा है, तो आपको अपने फाइनेंसर से संपर्क करना है और वहां पर उनके द्वारा आपके बैंक को ECS cancellation form या NACH cancellation form भिजवाना है। यदि आपने लोन चुकाने के बाद अपने फाइनेंसर से NOC ले ली है तो वो आप अपने बैंक को भी दे सकते हो। आपका बैंक अपने बैक एंड डिपार्टमेंट में NOC भेजकर ऑटो डेबिट को रुकवा सकता है। अब दूसरा केस समझते हैं। आपके खाते में बैलेंस बिल्कुल नहीं है तो आपके खाते में उतने रुपए का होल्ड लग जाता है। यदि 2-3 महीने में 10 बार ECS या NACH hit हुआ लेकिन खाते में बैलेंस नहीं है तो 295 गुना 10 यानी 2950 रुपये आपके खाते में होल्ड लग जाएगा। उतने रुपए माइनस में चला जाएगा आपका खाता।
इन सब से पीछा छुड़ाने का तरीका यही है कि जब भी लोन पूरा हो रहा है तुरंत इस चीज़ पर ध्यान देते हुए फाइनेंसर से संपर्क करें, उनको कैंसिलेशन फॉर्म भरकर जमा करवाएं या फिर उनसे एनओसी प्राप्त करें और उसकी कॉपी आपकी बैंक शाखा में दें। इन दोनों में से कोई भी काम आप कर सकते हैं। इससे भविष्य में लगने वाले चार्जेस रुक जाएंगे और आपकी समस्या का निदान हो जाएगा। यदि आपका कोई सवाल है तो तुरंत कमेंट करें, हम रिप्लाई करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।